नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Asthma के बारे में। तो दोस्तों, जो Asthma है वो क्या होता है कि ये, ये जो है एक रेस्पिरेटरी सिस्टम का डिसऑर्डर है, रेस्पिरेटरी ट्रैक का डिसऑर्डर होता है। इसमें क्या होता है, जो हमारी ट्रैकिया होती है, जो सांस वाली नली होती है, उसमें स्वेलिंग आ जाती है और उसका ल्यूमन साइज डिक्रीज हो जाता है। जब स्वेलिंग आएंगी तो पाइप का ल्यूमन साइज नैरो हो जाता है, जिस वजह से हमको सांस लेने में दिक्कत आती है। ब्रीथिंग डिफ़िकल्टीज हमको बहुत ज़्यादा देखने को मिलती हैं और सांस लेते टाइम बिजिंग साउंड आता है और सांस बहुत तेज़-तेज़ हम लोग लेते हैं। और इसके अलावा हमको बहुत ज़्यादा घुटन होती है। अगर आपको Asthma की प्रॉब्लम है तो आपको घुटन बहुत ज़्यादा होगी और खांसी भी बहुत तेज़ी से आती है, ताकि अगर कुछ बलगम वगैरह जमा हो रखा है तो उसको बाहर निकाला जा सके। ये जो होता है ये Asthma की कंडीशन होती है। अब बात करें इसके कॉजिंग फैक्टर की, आखिरकार Asthma होता ही क्यों है? तो इसके पीछे देखिए क्या है, एक तो आपका जो ब्रोंकाइल ट्यूब है, जो उसमें क्या है, म्यूकस जमा हो जा रहा है। अगर आपको कॉमन कोल्ड लंबे समय तक है, कफ लंबे समय तक है, तो उसमें जो है ब्रोंकाइल जो ट्यूब होता है उसमें म्यूकस जमा हो जाता है और जो ब्रोंकाइल ट्यूब की मेम्ब्रेन होती है उसमें स्वेलिंग आ जाती है, इन्फ्लामेशन आ जाती है, तो ऐसी कंडीशन में Asthma बन जाता है। और इसके होने के कारण भी, जैसे कि एलर्जी है, किसी चीज़ से अगर आपको एलर्जी है, अगर आप कुछ ऐसा खा लेते हैं जिसकी वजह से आपको Asthma की प्रॉब्लम हो जाती है, तो उसको आपको अवॉइड करना है, वो एक एलर्जिक कॉजिंग फैक्टर हो जाता है। उसके अलावा जो है पॉल्यूटेड इन्वायरमेंट, अगर आप किसी ऐसे इन्वायरमेंट में रहते हैं जहाँ बहुत ज़्यादा गंदगी है, बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है, तो उस जगह पे रहने की वजह से भी आपको जो है Asthma की प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। उसके अलावा आरटीआई, रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, अगर आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसके कारण भी आपको जो है Asthma की प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। ये तो बात हुई कारणों की, क्या-क्या कारण होते हैं, और भी बहुत सारे रीजन्स होते हैं जिसकी वजह से Asthma होता है, बट ये जो मैंने बताए हैं ये मेन रीजन्स हैं, मेजर रीजन्स हैं जिसकी वजह से Asthma होता है। तो फाइनली अब बात करते हैं ट्रीटमेंट के बारे में। काफ़ी लोग इसका वेट भी कर रहे होंगे, कुछ लोग ट्रीटमेंट देखने के लिए ही मेरी वीडियो देखते हैं। तो दोस्तों इसका ट्रीटमेंट क्या हो सकता है, इसके लिए आपको इन्हेलर यूज करना है अस्थालिन का। एक अस्थालिन का इन्हेलर आता है, इसको आपको सुबह दोपहर शाम तीन टाइम इसके पफ को लेना है, ठीक है। उसके अलावा आप अस्थालिन टैबलेट का भी यूज कर सकते हैं। अस्थालिन टैबलेट फोर एम जी की आती है, इस टैबलेट को भी आपको सुबह और शाम खाना खाने के बाद यूज करना है। और इसके अलावा आप मोन्टाज एल, इसमें क्या होता है, मॉन्टील्यूकास्ट और लीवोसिट्राजिन का कॉम्बिनेशन होता है, इस टैबलेट को भी आपको सुबह और शाम खाना खाने के बाद यूज करना है। और इसके साथ ही साथ डिफ्लाजाकॉट सिक्स एम जी या ट्वेल्व एम जी की टैबलेट को आपको लेना है।
इस ये एक स्टेरॉइडल ड्रग होती है जो कि ल्यूमन साइज में अगर स्वेल मतलब ब्रोंकाइल ट्यूब में अगर स्वेलिंग आ रखी है, ट्रैकिया में स्वेलिंग आ रखी है, तो उसको डिक्रीज करने में हेल्प करती है। तो इस टैबलेट का भी आपको यूज करना है सुबह और शाम खाना खाने के बाद। बाकी आप इंजेक्शन का भी यूज कर सकते हैं। डेरीफिलिन इंजेक्शन आता है, उसमें इटोफाइलिन, थियोफाइलिन वगैरह होता है। ये भी स्वेलिंग वगैरह को कम करने में और Asthma में बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिलता है। तो इस इंजेक्शन का भी यूज कर सकते हैं आप। इसको आप ओडी भी यूज कर सकते हैं और एक दिन छोड़ कर भी आप इसको यूज कर सकते हैं। इतना ट्रीटमेंट आप यूज करें, नॉर्मली आपका अगर Asthma स्टार्टिंग स्टेज में है तो वो ठीक हो जाएगा, आपको कोई ज़्यादा समस्या देखने को नहीं मिलेगी। दस से पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपका Asthma ठीक हो जाएगा। और अगर इसके बाद भी ठीक नहीं होता है तो आपको यूट्यूब पे वीडियो देखने से अच्छा है आपको किसी न किसी हॉस्पिटल में जा कर के इसका ट्रीटमेंट लेना चाहिए, किसी अच्छे रेस्पिरेटरी ट्रैक वाले सर्जन से मिलना चाहिए जो आपका ट्रीटमेंट कर सके। और बाकी अगर आपका ठीक हो जाता है तो आपको कुछ चीज़ों का मतलब अवॉइड करना है, बच के रहना है, जैसे कि आप और सावधानियां कुछ लेनी है, जैसे कि आपको खुले एनवायरनमेंट में जहाँ पे खुली हवा आती हो, एयर का फ्लो बहुत ज़्यादा रहता हो, ऐसी जगह पे आपको रहना है। और शांत वातावरण में अगर अस्थमेटिक पेशेंट है तो उसको शांत वातावरण होना चाहिए, उसको स्ट्रेस नहीं देना है। या फिर आप खुद आप अस्थमेटिक पेशेंट हैं तो आपको टेंशन नहीं लेनी, स्ट्रेस नहीं लेना। उसके साथ ही साथ जो है पानी में आप शहद मिला करके पी सकते हैं। एक चम्मच शहद को एक गिलास पानी में आप डेली यूज कर सकते हैं। ये क्या करेगा, आपकी अगर उसमें बलगम जमा हो रखी है, म्यूकस जमा हो रखा है, तो उसको डाइल्यूट करके निकालने का काम करेगा। तो इतना आप करेंगे तो आपको Asthma से निजात मिल जाएगा, आप ठीक हो जाएंगे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और उन दोस्तों में ज़रूर शेयर करें जिनको कि Asthma की प्रॉब्लम है। और बाकी आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं अगर आपको मेडिकल लाइन से रिलेटेड कंटेंट देखने में इंटरेस्ट है, या फिर आप हेल्थ के बारे में जानने में इंटरेस्ट रखते हैं, हेल्थ के रिगार्डिंग होने वाली डिसीज़ के बारे में जानने में इंटरेस्ट रखते हैं, या फिर उनका ट्रीटमेंट जानने में इंटरेस्ट रखते हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।